किसान साथियों नमस्कार, मेरा नाम प्रदीप कुमार, मैं सुल्तानपुर ज़िले के बल्दीराय ब्लाक के देवरा गांव का निवासी हूं। किसान साथियों, इस अपने खेत में हमने परवल के नए पौधों को लगाया है, पूरे खेत में हमने लगाया है, लेकिन हम अपने कुछ पौधों को आपको लाइव दिखाना चाहते हैं। देखिए ये पौधा है, कितना स्वस्थ है। इसको हमने ठंड के मौसम में लगाया था, काफ़ी लेट लगाए थे। देखिए किस तरह से इसमें, ये देखिए ये पौधा आपको दिखाई दे रहा होगा। ये हमने कुछ नए पौधों को लगाया है, अभी ये ज़्यादा बड़े नहीं हुए हैं क्योंकि जब से लगाया गया था तब से सिंचाई नहीं की गई थी, नमी भी कम थी। ये देखिए अभी इसमें छोटा कल्ला है, बहुत छोटा कल्ला निकल रहा है। इस हमारे खेत में नमी कम थी जब से लगाए थे, उसके बाद हमने सिंचाई कर दिए हैं। अभी इसमें मिट्टी काफ़ी नम है क्योंकि दब रही है, क्योंकि ठंड का मौसम है, धूप उतना खुल नहीं रही है। जब से सिंचाई किए हैं उसके बाद से देखिए ये पौधा आपको दिखाई दे रहा होगा, कितना स्वस्थ पौधा है। ये देखिए आगे भी दिखाना चाहते हैं। हमने इस पूरे खेत में परवल के पौधे को लगाया है। ये देखिए, क्योंकि मिट्टियाँ काफ़ी ज़्यादा दब रही हैं, इसलिए हम अब पूरे खेत में ना घूम करके आपको इतना ही दिखाते हैं। इस प्रकार किसान साथियों, यदि हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।